जय हिंद, वंदे मातरम। Welcome to A P Sir classes. A P Sir class की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के केमिस्ट्री के मॉडल पेपर के बारे में समझने वाले हैं। ये मॉडल पेपर यूपी बोर्ड के 2021 के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें हम ये समझेंगे कि आने वाले प्रश्न जो हैं केमिस्ट्री के वो कैसे आएंगे तथा किस प्रकार के प्रश्न आते हैं। तो प्रश्नों के सिलसिलों में आगे बढ़ें तो प्रश्नों का जो क्रम होता है आने का वो क्या होता है समझते हैं। ये पहले अगर जो आपके घर में कोई भी भाई बहन या बंधु रहे हों तो वो जब अगर जो उन्होंने अपना पेपर दिया होगा तो वो दो तरीके से पेपर उन्होंने दिया होगा, क्योंकि एक फर्स्ट पेपर होता था, एक सेकंड पेपर होता था। ये पैंतीस नंबर का और ये पैंतीस नंबर का होता था। अगर जो एक कोई गड़बड़ हुआ तो दूसरे में आराम से नंबर उन्हें मिल सकता था। लेकिन अब आपको एक ही पेपर में सब कुछ देना है, ये सब मिला करके सिर्फ एक ही पेपर हो गया है और एक ही पेपर आपके सत्तर नंबर के होंगे। तो कम आपके लिए समय अवधि उतनी ही रखी गई है और ज़्यादा क्वेश्चंस दिए जाते हैं, तो आपके लिए मेहनत भी ज़्यादा है। इसलिए आज से अभी से डट कर मेहनत कीजिए, जिससे आपका 90+ मार्क्स जो है वो केमिस्ट्री में आ सके। तो शुरू करते हैं कि हमारे प्रश्नों का क्रम कैसा होता है। अगर जो पहली बात करें तो यहाँ पर पहला जो प्रश्न होगा वो बहुविकल्पी प्रश्न होगा। उनमें प्रश्नों की संख्या कुल छः होगी और अंक की बात करें तो उसमें हर प्रश्न पे एक अंक आपको मिलेंगे, यानी कि छः नंबर आपको, यानी कि छः अंक आपको बहुविकल्पी प्रश्न पे मिलता है। दूसरा है अति लघुत्तरीय प्रश्न। इनमें कुल प्रश्नों की संख्या चार होगी और अगर जो बात करें अंकों की तो हर जो प्रश्न होगा वो दो अंक का होगा। इस तरह से वो अंकों की संख्या आठ हो जाती है। ऐसे ही जो तीसरा हम लोग का है, जिसमें तीसरा जो प्रश्नोत्तर संख्या होगा वह भी अति लघुत्तरीय प्रश्न का ही होगा। कुल प्रश्नों की संख्या भी चार ही होगी और अंकों की बात करें तो हर जो प्रश्न है वो दो अंक का होगा, यानी कि प्रश्नों आठ, आठ ही नंबर के होंगे पूरे के पूरे। यानी कि जो पह दूसरा वाला है और तीसरा वाला है, ये दोनों के दोनों आठ अंक देने वाले हैं। ठीक है, जो तीसरे वाले होते हैं, तीसरे वाले में जैसे होता है कि अगर जो एक प्रश्न कोई दिया हुआ है तो उसमें वन प्लस वन करके भी क्वेश्चन दे सकता है, यानी कि किसी चीज़ की परिभाषा लिखिए तथा इसके बारे में ये भी बताइए। इस तरह से प्रश्न आ सकते हैं। तो तीसरा प्रश्न ऐसे कंफर्म होता है। चौथा प्रश्न जो आप लोगों का है वह है लघु उत्तरीय प्रश्न। इसमें कुल प्रश्नों की संख्या चार होगी। प्रत्येक प्रश्न पे तीन अंक निर्धारित किए गए हैं। इस तरह से हमारे बारह अंक प्राप्त होते हैं चौथे वाले प्रश्न से। ये लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की बात करें जो कि पांचवा है, इसमें कुल प्रश्नों की संख्या चार होगी और हर प्रश्न से हमको चार अंक प्राप्त होते हैं, यानी कि सोलह अंक यहाँ से हम लोगों को मिलते हैं।
आगे बात करें विस्तृत उत्तरीय प्रश्न पे, तो छठवां जो हम लोग का विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है ये जो है इसमें प्रश्नों की संख्या दो होती है। ये प्रश्न अथवा करके पूछे जाते हैं, यानी कि आप लोगों को कोई प्रश्न मिल जाएगा ऊपर की तरफ, अथवा करके कोई दूसरा प्रश्न आप लोगों को करना होगा। तो ये होगा। अब इसको लिखने का क्रम हमेशा आप जब कोई प्रश्न को लिख रहे हो तो लिखिए प्रश्नोत्तर संख्या छठियाँ का का या खा, आप क्या कर रहे हैं, ऊपर वाला का होता है, नीचे वाला खा होता है, वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप क्या करना चाहते हैं। अगर जो का आ रहा है आपको तो का कीजिएगा, खा आ रहा है आपको तो खा कीजिएगा। ये अगर जो आप कंप्लीट करते हैं, आप कंप्लीट करते हैं तो यहाँ आपको पाँच अंक प्राप्त होते हैं एक पे, यानी कि दोनों को मिला करके आपका दस अंक कंप्लीट होता है छठे वाले प्रश्न पे। ऐसे ही सातवां वाला जो प्रश्न आप लोगों का है विस्तृत उत्तरीय ही प्रश्न है, यहाँ पर भी आपको दो प्रश्न देखने को मिलते हैं और यहाँ पर भी अथवा करके पूछा जाता है, यानी कि प्रश्न ऊपर दिया रहेगा अथवा दिया रहेगा, आपको इस तरह से इस बात से करना होगा। यहाँ पर भी जो अंक की बात करें तो दस अंक आपको प्राप्त होते हैं, यानी कि टोटल अंकों की संख्या सत्तर होती है। और अगर जो आप भाई इसी समय से तैयारी करते हैं तो आपका नंबर बहुत ही अच्छा आएगा, लेकिन अगर जो तैयारी आप इसी समय से नहीं करते हैं तो नंबर में प्रॉब्लम होगी। और नब्बे प्लस अगर जो प्राप्त करना है आपको, नब्बे प्लस प्राप्त करना है तो अभी से डट के तैयारी कीजिए। मेरी ये कोशिश रहेगी कि मैं आपको हर मॉडल पेपर सॉल्व कराऊं और मॉडल पेपर सॉल्व करने से आपका जो एक्सपीरियंस लेवल है वो ज़्यादा बढ़ता है। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं हर जो आपके सिलेबस हैं, जो पार्ट्स हैं, यानी कि जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उन सभी का मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा, जिससे आप सभी को नब्बे प्लस मार्क्स आने में कोई रोक ना पाए। चैनल जुड़ने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोज़ की।